इस मामली की तह में जाकर के साजिस करताओं को भी और इस घटना की जिम्मेदार जो हैं उनको भी उचित सजा देगी लोगों की मदद करनी चाहिए सेंसिटिवली और सब परिवारों को गिनोंने किसे बुक होया है मैं कंडूलिंस उफर तरता है इतने बड़े पैमाने पे इतने लोगों की जान जाना आखिका सरकार क्या कर रही थी एक भूले बाबा का कोई आयुजन अस्थानिय गाओं में उनके द्वारा सत्संग के आयुजन के माध्यम से किये जाते रहे हैं और अस्थानिय भक्तगर्ण उस कारिक्रम में भाग लेते हैं उसमें जब मंचिय कारिक्रम संपन्न हो चुका होता है तो बताते हैं कि जब सत्संग के प्रवचन करता वहां से मंच से उतर रहे थे तो उनकी तरफ अचानक भक्तों की भीड उन्हें चूने के लिए उधर जा रही थी और सिवादारों के द्वारा रोकने पर यहाथसा वहां पर गटित हुआ इस पूरे मामले की जाच के लिए हम लोगोंने एडिस्नल डीजी आगरा कि अध्यक्स्ता में मंडला युक्तों अलीगड को सामिल करते वे एक टीम बना करके उन्हें अविलंब रिपोर्ट उपलब्द कराने के लिए कहा है घटना को देखते वे प्रदेश के मुख्य सचिव और डीजी पी वहीं पर कैम्प कर रहे हैं प्रदेश सरकार के तीन मंत्री चौधरी लक्षिमी नार्यण जी से संदीप सिंग जी से असीम अरुण जी ये तीनों लोग वहाँ पर घटना स्तल पर ही कैम्प करके गायलों को उप्चार आधी की विवस्था में लगे हुए है आधने प्रधान मंत्री जी ने भी और आधने ग्रह मंत्री जी ने भी इस घटना पर अपना गहरा दुख ब्यक्त करते हुए सोक संतप्त प्रिजनों की प्रति अपनी संवेदना प्यक्त की है और भारत सरकार ने भी और राजय सरकार ने भी मिर्टक के प्रिजन को 2-2 लाख रुपी की और गंभी रुप से गहायल परिवारों की नागरिकों की भी 50-50 जार रुपे की साहिता की गोश्णा की है राजे सरकार इस पूरी घटना की तह में जाएगा यहाजसा है या साजिस यह भी हम इसकी तह में जाकर के इसको देखेंगे इस प्रकार की घटना पर पीडितों की प्रती संबेदना ब्यक्त करने की वज़ाए राजनीती करना यत्यन तो दुरभाग्यपूर्ण है और निंदनी अभी सरकार इस मामले में पहले से संबेदन सील है और सरकार इस मामले की तह में जाकर के साजिस करताओं को भी और इस घटना की जिम्मेदार जो है उनको भी उचित सजा देगी सवाल ये कि इतने बड़े पैमाने पे इतने लोगों की जान जाना आखिका सरकार क्या कर रही थी और सरकार की जानकारी में होने के बाद भी इतनी बड़ी घटना हो जाए बहुत दुखद है सरकार की जिम्यदारी बनती है कि अगर किसी आयोजन में इतने लोग घटे हो रहे हैं या इतने लोग आने वाले हैं तो आखिकार उनकी सुरक्षा उनकी विवस्ता के लिए सरकार ने क्या किया ये सबसे बाद प्रश्चन लगता है अगर जब तक आप किसी आयोजन पे शुरुआत में से लेकर के अंत तक दिहान नहीं देंगे तो ऐसी घटना ही होंगी इसके लिए जिम्मधार अगर कोई है तो वहाँ सरकार जिम्मधार है मरने वालों की मदद हो उनके परिवार के लोगों का पूरा इंतजाम हो जो अगर घायल है जिनको इलाज की जरुवत है हमें उम्मीद है कि सरकार उनका इलाज अच्छा कराईगी